नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पुष्कर और आप देख रहे हैं gaon kisan. दोस्तों, ये वीडियो आप यूट्यूब के साथ साथ मेरे फेसबुक पेज gaon kisan पे भी देख सकते हैं। दोस्तों, आज की जो बड़ी खबर है वो मछली पालन व्यवसाय को लेकर है, क्योंकि किसानों को रंगीन मछली के प्रमोशन के लिए अब प्रशिक्षण दिया जाएगा। क्यों दिया जाएगा प्रशिक्षण, क्या कुछ है खबर, सारा कुछ बताऊंगा इस वीडियो में। शुरू से लेकर अंत तक पूरा वीडियो देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कर देना। चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना। बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना, क्योंकि बेल आइकन जब प्रेस करेंगे तो मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा सबसे पहले। तो दोस्तों, इधर उधर की बात ना करते हुए सीधे आपको बताते हैं किसानों को रंगीन मछली के प्रमोशन के लिए दिया जाने वाले प्रशिक्षण के बारे में।
भारत में मछली पालन का व्यवसाय काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। इस व्यवसाय से करोड़ों लोग अपनी आजीविका के लिए जुड़े हुए हैं और इससे काफ़ी अच्छा मुनाफा कमा भी रहे हैं। इसी कड़ी में चंद्रशेखर आज़ाद कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कानपुर के इटावा परिसर स्थित मत्स्य प्रौद्योगिकी महाविद्यालय एवं रिसर्च सेंटर की तरफ से एक अहम पहल की गई है। दरअसल मत्स्य महाविद्यालय की तरफ से रंगीन मछलियों पर शोध कार्य किए जा रहे हैं। इन रंगीन मछलियों के संवर्धन का प्रशिक्षण किसानों को भी दिया जाएगा। इससे किसान स्वावलंबी बन सकें, साथ ही उनकी आमदनी भी बढ़ पाएगी। साथ ही आपको बता दें कि पिछले बीते दिनों कृषि मंत्री सूर्य प्रताप शाही ने दौरा किया था। इसके बाद यह अहम फैसला लेकर महाविद्यालय के तालाबों में ऑर्नामेंटल फिश कल्चर का कार्य किया जा रहा है। वैसे कोरोना काल से विश्वविद्यालय द्वारा ऑर्नामेंटल फिश कल्चर की गतिविधियां चलाई जा रही हैं। मत्स्य महाविद्यालय के तालाब में लगभग 150 से 200 ग्राम तक की लाल, नीली, पीली, सफ़ेद, हरी रंग की मछलियां विचरण करती देखी गई हैं। इन मछलियों में मुख्यतः दो नस्लों की मछलियों का संवर्धन किया जा रहा है। इनमें से एक चाइनीज कोई कॉपर है और दूसरी जापानीज कोई कॉपर प्रजाति की है। इनका प्रजनन जुलाई अगस्त में कराया गया था। इनके बच्चे भी दिखाई दे रहे हैं। कृषि मंत्री के निर्देश के बाद महाविद्यालय प्रशासन द्वारा निर्णय लिया गया कि इन मछलियों का प्रजनन बृहद स्केल पर कराया जाएगा। इसके साथ ही ऑर्नामेंटल फिश कल्चर को किसानों से जोड़ा जाएगा। इस पर स्टार्टअप के माध्यम से जो प्रोजेक्ट बनाने पर कार्य किए जा रहे हैं। इसके अलावा मत्स्य पुरुष एवं महिला किसानों को प्रशिक्षण देने का भी कार्य किया जाएगा। नमस्कार, धन्यवाद।
तो दोस्तों, ये मेरा वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर देना। चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना। बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना, क्योंकि बेल आइकन जब प्रेस करेंगे तो मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा सबसे पहले। तो दोस्तों, फिर मिलूंगा किसी नए वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, शुक्रिया, जय हिंद।